आप सभी को रेमो का नमस्कार। उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ हैं, मस्त हैं और अपनी पढ़ाई में पूरी तरह से व्यस्त हैं। आप सभी को होली की बहुत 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 शुभकामनाएं। और होली में गिफ्ट तो बनता ही है। सो पांच बड़ी सूचनाएं लेकर मैं आपके सामने प्रस्तुत हूं और वो पांच सूचनाएं क्या हैं उनके बारे में मैं एक एक करके आपको बताऊंगा। पहली चीज, जो नई मेरी मैथ्स की बुक आने वाली थी वो अब आ चुकी है। उसके लिए हम आज से प्री ऑर्डर स्टार्ट कर रहे हैं। बुक अभी पब्लिशिंग के लिए जा चुकी है, तो फाइनल जो वर्जन है बुक का वो पब्लिश होने के लिए गया है। इस बुक में सात हज़ार से ज़्यादा सवाल हैं और ख़ास बात हमने क्या किया है कि इस बुक में एक बुक को हमने दो भागों में बांट दिया है। एक भाग में सिर्फ प्रश्न होंगे और दूसरे भाग में एक्सप्लेनेशन और सॉल्यूशंस होंगे। आप कहोगे ऐसा करने की क्या ज़रूरत थी? देखिए, शुरू से मेरा अपना ये मानना रहा है कि जो प्रश्न होते हैं, क्वेश्चंस होते हैं, वो ग्रेट लर्निंग अपॉर्चुनिटी होती है। मेरी पूरी लर्निंग हुई है क्वेश्चंस के साथ ही, सॉल्यूशन को मैं कभी देखता ही नहीं था। उन क्वेश्चंस के साथ ज़्यादा समय बिताने से मेरी पूरी लर्निंग हुई है। जब मैंने पढ़ाना शुरू किया तो मुझे याद है मैं जो हैंडआउट्स देता था क्लास के, उसमें आंसर की भी नहीं देता था कि ए सही है बी सही है। बच्चों से बोलता था जूझो। लेकिन फिर बाजार के हिसाब से खुद को डालना पड़ता है। फिर हमने आंसर की देना शुरू किया है हैंडआउट्स के ए बी सी डी में से क्या करेक्ट है, और जो बुक आई है उसमें सॉल्यूशन भी हमने दिया है ताकि रेफरेंस के लिए कुछ ना कुछ होना चाहिए। अगर आपसे सवाल नहीं हो पा रहा है तो कम से कम आप सॉल्यूशन देख पाओ। लेकिन प्रॉब्लम ये होती है कि किताब में जब वही सॉल्यूशन लिखा हुआ है तो भैया तुम तो फिर देखोगे ही, तुम प्रश्न करोगे, तुमसे नहीं हो रहा है, इमीडिएटली आपको जब उसी किताब में सॉल्यूशन लिखा हुआ है तो कैसे अपने आप को रोक पाओगे। बात वही है कि तुम जिससे प्रेम करते हो वो खिड़की पे खड़ी हो तो नजर कैसे नहीं जाएगी तुम्हारी, यही बात है ना। तो कुल मिला के हमने थोड़ी दूरी बनाने की कोशिश करी है आपके लिए। दूरी यह है कि दो सेट्स में होने की वजह से एक बुक में सिर्फ प्रश्न है, एक में सॉल्यूशन है। सॉल्यूशन वाली किताब को अलमारी में रख के लगा दो ताला, और फिर किताब को लेके बैठो जिसमें सिर्फ क्वेश्चंस हैं और उनको बढ़िया से सॉल्व करो। देखो तुम कहां फंस रहे हो। सॉल्यूशन रिफर नहीं करना तुरंत, सॉल्यूशन तब रिफर करो जब आपको लगता है कि आपसे खुद से वाकई में नहीं हो पा रहा है जूझने के बाद। तो ये आइडिया था इस बुक को दो भागों में करने का, और इससे ये भी फायदा होता है कि बुक एक बुक इतनी मोटी, बहुत मोटी नहीं बनेगी, दो भागों में होने से वेट भी थोड़ा थोड़ा कम होगा। तो इसके बहुत सारे एडवांटेज हैं और ये जो एक्सपेरिमेंट हमने किया है मैं बता रहा हूं आपको बहुत पसंद आएगा। और जो मेरी फिलॉसफी है टीचिंग की कि कैसे बच्चों को पढ़ना चाहिए, उस फिलॉसफी के तहत ही इस बुक को दो भागों में निकाला गया है। तो एक में कंप्लीट सॉल्यूशन है एक्सप्लेनेशन के साथ और एक में आपके कंप्लीट क्वेश्चन है। सात हजार से ज्यादा सवाल हैं इस किताब में और लेटेस्ट किताब है सीजीएल 2020 टीयर टू के भी सवाल इसमें जोड़ दिए गए हैं। ठीक है, ये एक खास बात आपको जाननी है। तो आज से इसका जो प्री ऑर्डर है वो आप कर सकते हैं। ये किताब 23 जो मार्च है आपका, क्योंकि अभी बीच में होली है, तो 23 मार्च से शिपिंग शुरू हो जाएगी। शिपिंग का मतलब ये किताबें भेजना हम लोग शुरू कर देंगे आपके घरों पर। किताब का जो Pre-Order प्राइस है वो फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ है और ये Pre-Order प्राइस है, बाद में आपकी प्राइस थोड़ी बढ़ जाएगी, इसलिए जिन लोगों को भी ये बुक खरीदनी है वो इसको Pre-Order ज़रूर करें। ये किताब आप कहाँ से खरीद सकते हैं? क्या ये बुक अभी अमेजन पे उपलब्ध है? नहीं। Pre-Order आप सिर्फ जो वेबसाइट में बताने जा रहा हूं वहीं पर आप कर सकते हो, वह है वन किताब डॉट कॉम। इसका जो लिंक है ये आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप Pre-Order कर सकते हैं। फोर नाइन्टी नाइन रुपीज जो प्राइस रखी गई है ये इंक्लूसिव ऑफ आपका डिलीवरी चार्ज है, नहीं इसमें कोई डिलीवरी चार्ज आपका अलग से नहीं होगा। प्राइस की जहां तक बात करें तो देखिए, बुक का जो पर्पस है वो मेरा पैसा कमाना बिल्कुल भी नहीं है। जब हमने ये बुक करना भी शुरू किया था और जब हम प्राइसिंग के लिए भी बात करते हैं तो हम बार बार मैं यही बोलता हूं कि मुझे इस किताब से पैसे नहीं कमाने हैं, मुझे यह है कि ये बुक सब तक पहुंच जाए। तो किताब में जो फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ प्राइस है, मैं आपको ये बताना चाहता हूं, ये किताब एक हज़ार पेजेस से टोटल ऊपर हो जाती है। साथ ही साथ इस बुक में जब आप बाई पोस्ट इन बुक्स को भेजते हो तो इनका जो डिलीवरी कॉस्ट है वो सौ से डेढ़ सौ रुपये होता है, ठीक है। तो कुल मिला के then printing cost है, तो इसमें हम कोई पैसा नहीं कमा रहे हैं, आ, हम सिर्फ ये कोशिश कर रहे हैं कि आपको एक बेहतर किताब दें और वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वो किताब पहुंचे। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को यूज़ करके इसका लाभ ज़रूर उठाएं। बाकी मैं आपसे रेगुलरली टच में रहूंगा और इस किताब के बारे में बहुत कुछ बताऊंगा। और एक और जानकारी मीटअप की, देखिए हम लोगों ने एक मीटअप कंफर्म कर लिया है। सबसे पहला वो मीटअप हमारा होगा Prayagraj में, जो टेंटेटिव डेट है वो है चौबीस अप्रैल। एक इनफॉर्मल मीटअप हम लोग प्लान कर रहे हैं, वो है Lucknow में, वो अति शीघ्र होगा, मतलब उसमें आपको मैं एक दिन पहले जानकारी दूंगा कि कल यहां आके मिलो, ठीक है। कुछ ही लोगों से मिलना है Lucknow में, लगभग पचास साठ लोगों से मिलने का प्लान है, ज़्यादा नहीं शुरुआत में। Prayagraj का मीटअप थोड़ा बड़ा प्लान है, उसमें काफ़ी लोगों को हम लोग पहले से बता देंगे आप आओ मिलो। तो Prayagraj वाला मीटअप चौबीस अप्रैल को है, Lucknow वाला मीटअप बहुत जल्दी होने वाला है, आपको एक दिन पहले बताऊंगा मैं कि सुबह आना है, आ जाओ, ठीक है। सो सो आपसे बहुत अति शीघ्र मिलने वाला हूं, तो ये दूसरी जानकारी है। तीसरा Patna का प्लान है और एक Jaipur का प्लान है। ये चार मीटअप्स हम लोग डेफिनेटली करने वाले हैं। तो Patna और Jaipur की डेट अभी डिसाइड नहीं हुई है, जैसे डिसाइड होगी मैं आपको बताऊंगा। ये थी अनाउंसमेंट नंबर दो। अनाउंसमेंट नंबर तीन ये है कि Arithmetic के क्लास नोट्स पूरी तरह से तैयार हो गए हैं, कंप्लीटली रेडी हैं Arithmetic के क्लास नोट्स। अब वो क्लास नोट्स आपको कब मिलेंगे, इसका पब्लिश कब हो जाएगा, कब ये आप खरीद पाएंगे, तो आपका जब प्रीलिम्स का एग्जाम इक्कीस तारीख को खत्म हो रहा है, सो अभी हमने जो टाइमलाइन अपनी रखी है कि बाईस तारीख को हम लोग इस क्लास नोट्स को अनाउंस कर देंगे और आप Arithmetic का क्लास नोट खरीद सकते हैं। एडवांस मैथ पे भी काम होना शुरू हो गया है। यह है आपकी तीसरी जानकारी।
चौथी जानकारी, तीन जानकारी दे दी ना मैंने। अच्छा, चौथी जानकारी, चौथी जानकारी देखिए यह है कि अभी RaMo Maths पे यूट्यूब चैनल पे हमने रैमोथॉन अपलोड करना शुरू किया है, जिसमें हम लोग कंप्लीट Free Maths Course आपको दे रहे हैं। कंप्लीट Free Maths Course आपको हम लोग देने वाले हैं रैमोथॉन पे। अब उसमें हम लोग जो आपको क्वेश्चन की पीडीएफ देते हैं उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस की पीडीएफ है। जैसे अलजेब्रा में आप देखोगे साढ़े तीन सौ सवाल, ट्रिग्नोमेट्री में साढ़े तीन सौ सवाल। अब इनका जब लोग प्रिंट निकाल रहे हैं तो वो कहना सर बहुत पैसा जा रहा है, आप इसकी भी एक किताब दे दो नॉमिनल कॉस्ट में तो हमारे लिए आसान हो जाएगा। तो हमारी टीम उस पर भी काम कर रही है और हम लोग आपको अप्रैल के महीने में, अप्रैल एंड तक उसकी भी एक बुकलेट दे देंगे। तो जो स्पेशल मैथ्स कोर्स के वीडियो में डाल रहा हूँ उसके कंप्लीट क्वेश्चन की एक बुक होगी जिसको आप खरीद सकते हो, क्योंकि आप प्रिंट निकालने जाओगे तो आपको बहुत खर्चा आएगा। हम लोग आपको एक बुक के फॉर्मेट देंगे, आपके लिए काफ़ी चीप पड़ेगा। तो ये आपकी जानकारी हो गई चौथी। पांचवी जानकारी क्या है? पांचवी जानकारी ये कि ये है कि एसएससी Tier-1 को देखते हुए मैं मॉक टेस्ट की सीरीज हम लोगों ने फाइनल कर ली है। आ, कोशिश कर रहे हैं कि चारों विषयों के मॉक टेस्ट Examo यूट्यूब चैनल पर शुरू हो जाए। लाइव डिस्कशन होगा उसका, हम लोग आकर रोज पढ़ाएँगे आपको। और जैसे लेट से मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि मैथ्स का मॉक टेस्ट हुआ पच्चीस सवाल एक दिन में, इंग्लिश का भी होगा, रीजनिंग का भी होगा, जीएस का भी होगा। चारों विषयों के मॉक टेस्ट के फॉर्मेट में यूट्यूब पर क्लासेस शुरू करने का प्लान है। और इसकी जो टेंटेटिव तारीख है शुरू करने की वो है बाईस तारीख। बाईस तारीख से ये क्लासेस शुरू हो, हो जाएँगी। मैं आपको इसकी जानकारी एक बार आके कंफर्म और दूँगा कि शेड्यूल क्या है और कैसे आप इनको फॉलो कर सकते हो। जिस दिन ये क्लास शुरू होगी उस दिन के बाद ये क्लास लगातार चलेगी विदाउट एनी ब्रेक। तो अभी टेंटेटिव तारीख है उसकी बाईस। तो ये पांच जानकारी हो गई आपकी। आशा करता हूं कि आप स्वस्थ हैं, घर में रहिए, सुरक्षित रहिए, अच्छे से होली खेलिए, हुड़दंग करिए, गुजिया खाइए, मजे करिए। आपको और आपके परिवार को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। अगर किताब को लेके कोई भी फॉलो अप क्वेश्चंस हैं, मैं वो किताब आपको यहाँ दिखा नहीं पाया। एक्चुअली ये प्लान था एक बड़ा इवेंट करने का बोर्ड पे, बट कुछ कारणों से मुझे मोबाइल से शूट करना पड़ रहा है। ठीक है, तो किताब भी दिखाएँगे, चिंता मत करो। ठीक है, अगले आने वाले वीडियो में आपको बुक के भी दर्शन कराऊँगा कि कैसी किताबें देख लो खोल के। ठीक है, एनीवे अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और डिस्क्रिप्शन में जाके अपनी किताब को अभी बुक करिए, देरी नहीं करनी है। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, हैप्पी होली, थैंक यू।